मैं ये कह कह सकता हूँ कि अगर मुझे उनके माँ बाप कहेंगे तो मैं श्रेया का मुकदमा निःशुल्क लड़ने के लिए तैयार हूँ, पूरी कानूनी मदद करूँगा।
जी।
देखिए, मोबाइल बैग में होना आरडीएक्स होना नहीं होता ना।
जी।
अगर मोबाइल बैग में था तो आरडीएक्स तो था नहीं।
हम्म।
घटना की मुझे लगता है कि सीबीसीआईडी या CBI जांच हो तो ही कुछ इसमें हो सकता है। इसके लगता है कि प्राइवेट स्कूल जो है वो एक संगठित गिरोह है अब अभिभावकों को लूटने का। देखिए, प्राइवेट स्कूलों का काकस बहुत मजबूत और बहुत बड़ा है, उनसे सीधे टकराने की हिम्मत मुझे लगता है वहाँ के स्थानीय प्रशासन में नहीं है।
जी। आजमगढ़ में श्रेया प्रकरण लगातार सुर्खियों में है। ऐसे में आजमगढ़ में जो केस श्रेया के साथ हुआ था उसके जो आरोपी थे आज जेल से रिहा हो चुके हैं, उन्हें जमानत मिल चुकी है। उनकी माँ जी का भी बयान आ रहा है। अब उनका कहना है कि अब मुझे शायद इंसाफ मिलने में और भी समस्या हो सकती है, चूँकि जो आरोपी थे उन्हें पुलिस छोड़ चुकी है। इन तमाम चीज़ों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट वरुण मिश्रा जी। क्या कुछ इस प्रकरण में अभी हो सकता है, किस तरफ ये प्रकरण मोड़ लेता नजर आ रहा है, उस पर हम बातचीत करेंगे। आ, वकील साहब, सबसे पहले स्वागत है
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आपका। अभी आजमगढ़ में जो Shreya tiwari, जो एक बिटिया तथाकथित रूप से बताया जाता है कि तीन मंजिला छत से नीचे गिर जाती है, आ, क्या आप आपकी नज़र से क्या दिखता हुआ प्रकरण?
देखिए, सबसे पहले मैं उस बिटिया को अपनी श्रद्धांजलि देता हूँ।
जी।
और दूसरी बात यह है कि जो जिस तरह से इस पूरे घटनाक्रम को जितना मैंने जाना है, समझा है, जिस प्रकार से मुझे स्कूल प्रशासन की लापरवाही दिखती है इस पूरे घटनाक्रम पे, मुझे लगता है ये इस प्रदेश के लिए बहुत शर्मनाक घटनाक्रम है।
जी, जी।
और जिस तरह से इस बिटिया की माँ लगातार न्याय की मांग कर रही है प्रशासनिक स्तर से, वहाँ के अपने जिले के स्तर से, और जिस तरह से उनको लग रहा है कि कानून की मदद नहीं मिल रही है, मुझे लगता है सबसे ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण ये घटना है।
जी, जी।
उनको कानून का साथ बिल्कुल ही मिलना चाहिए।
अरे, जिस तरीके से आरोप ये लगा कि आ, उनकी बेटी के बैग में मोबाइल था और जिसके बाद से आ, वो आ, फिर अचानक खबर आती है कि वो तीन मंजिला छत से नीचे कूद जाती है। मोबाइल का बैग में होना और तीन मंजिला छत से नीचे कूद जाना और फिर उस बच्ची की डेड बॉडी मिलना।
देखिए, मोबाइल बैग में होना आरडीएक्स होना नहीं होता ना।
जी।
अगर मोबाइल बैग में था तो आरडीएक्स तो था नहीं।
हम्म।
इन्फॉर्म करना चाहिए था, उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट होता है।
जी।
जिस तरह के प्राइवेट विद्यालयों का जो शासन करने का तरीका है, मुझे लगता है उस तरीके को कहीं ना कहीं जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहा है विद्यालय प्रशासन, और उल्टे वो लड़की को कसूरवार ठहराना चाहता है, जबकि इस घटना में सीधे तौर पर मुझे जो लगता है वो स्कूल प्रशासन दोषी है इस पूरे घटनाक्रम में।
हम्म। जी। हम्म। कैसे दोषी है?
देखिए, जिस तरह से विरोधाभासी बयान आ रहे हैं, स्कूल प्रशासन कुछ कह रहा है, बच्चे की माँ कुछ कह रही है, बच्चे उसके साथ के जो उसके कलीग्स हैं, जो साथ में क्लासमेट्स हैं, वो दूसरे बयान दे रहे हैं, शिक्षक दूसरा बयान दे रहे हैं, मैनेजमेंट दूसरा बयान दे रहा है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है ये सारे जो विरोधाभासी बयान हैं एक दूसरे के, ये कहीं ना कहीं से घटना पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
जी, जी।
और इस घटना की मुझे लगता है कि सीबीसीआईडी या CBI जांच हो तो ही कुछ इसमें हो सकता है। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि प्रशासनिक स्तर से, चूंकि प्राइवेट स्कूलों में हम भी देखते हैं, हमारे बच्चे भी प्राइवेट स्कूल में जाते हैं और प्राइवेट स्कूलों की व्यवस्था क्या है उसको एक गार्जियन के मुंह से ना कहलवाइए तो ज़्यादा बेहतर है।
जी, जी।
मुझे लगता है कि प्राइवेट स्कूल जो है वो एक संगठित गिरोह है अब अभिभावकों को लूटने का, और सरकार इस तरफ से ऐसे आंखें मूंद कर बैठी है जैसे लगता है कि प्रदेश में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा हो। लेकिन प्राइवेट स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों के अभिभावकों से अगर दर्द पूछना है तो आप उनसे पूछिए, चूंकि मेरे भी बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं, मुझे पता है किस तरह से मुझे ड्रेस खरीदने के लिए दबाव बनाया जाता है, मुझे पता है कि मुझे किस तरह से फीस भरने के लिए दबाव बनाया जाता है, मुझे पता है कि किस तरह से जूते चप्पल खरीदने के लिए दबाव बनाया जाता है, मुझे पता है कि किस तरह से मेरा शोषण किया जाता है। तो अब आप ये समझ सकते हैं, और मैं, मैं पूरी तरह से श्रेया के परिजनों के साथ हूँ, उनके साथ न्याय होना चाहिए।
तो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो तमाम जो दबाव आपने अभी गिनाए कि इस, इस तरीके के दबाव, इस, इस तरीके की सिस्टम जो है वो प्राइवेट कॉलेजों में है, कहीं ये सिस्टम तो श्रेया की मौत का कारण नहीं बन गया?
निश्चित रूप से सिस्टम ही उस मौत का कारण है। मैं बार बार यही कहने की कोशिश कर रहा था, सीधे न कहकर दूसरे तरीके से कह रहा था, लेकिन सच्चाई यह है कि श्रेया की मौत का जिम्मेदार सीधे सीधे सिस्टम है।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म,
ये सिस्टम चाहे सरकार की तरफ से अनदेखी का सिस्टम हो, चाहे प्रशासन की तरफ से अनदेखी का सिस्टम हो, चाहे स्कूल मैनेजमेंट की तरफ से अनदेखी का सिस्टम हो, चाहे श्रेया के माँ बाप की तरफ से अनदेखी का सिस्टम हो, लेकिन पूरी तरह से ये कहीं ना कहीं से अनदेखी का ही और सिस्टम की, सिस्टम ही इसका गुनहगार है।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। आप एक लॉयर हैं, आपकी नज़र से मैं इस पूरे केस को समझने की कोशिश कर रहा हूँ, हमारे दर्शक भी समझेंगे। जिस तरीके से उनकी माँ ने बयान दिया कि जब मैं पहले कॉलेज में गई तो कॉलेज के 50 मीटर दूर एक एम्बुलेंस में एक डेड बॉडी रखी गई थी। फिर जब मैं अंदर गई तो बाद में मुझे आधे घंटे बाद बताया जाता है कि आपकी बिटिया इस दुनिया में नहीं है। उनको फिर जब वो रोने लगते हैं तो बार-बार चुप कराने की कोशिश की जाती है। इसके बाद जब वो उनसे पूछा जाता, जब उनको ये बताया जाता है कि आपकी बेटी 3 मंजिला छत से नीचे गिरी है, और जब उस स्थान को देखने जाती है तो वहाँ न, न ब्लड के धब्बे थे, न कुछ ऐसे साक्ष्य थे कि पता लगे कि कोई ऊपर से नीचे गिरा है। तो आप इसको कैसे समझ पा रहे हैं कि क्या प्रशासन इसमें क्या छुपाने की कोशिश कर रहा था, क्या साक्ष्य को छुपाने की कोशिश कर रहा था जो विद्यालय प्रशासन था, क्या कुछ होता नजर आ रहा है इसमें?
देखिए, प्राइवेट स्कूलों का काकस बहुत मजबूत और बहुत बड़ा है, उनसे सीधे टकराने की हिम्मत मुझे लगता है वहाँ के स्थानीय प्रशासन में नहीं है।
जी। हम्म, हम्म।
यही कारण है कि इस घटना को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है।
हम्म,
इस घटना की सच्चाई पर कोई बात नहीं करना चाहता है, सिस्टम के फेलियर पर कोई बात नहीं करना था।
हम्म,
जहाँ तक कानून की बात है, मैं जहाँ तक जानता हूँ इसमें सीधे तौर पर हत्या का मुकदमा दर्ज होना चाहिए।
हम्म, हम्म,
चूँकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट मैंने देखी नहीं है, इसलिए मैं इस पर कुछ कह नहीं सकता हूँ।
हम्म, जी, जी।
फिर भी मैं सीधे सीधे मैं इतना चाहूँगा और मेरा मानना भी है कि हत्या का मुकदमा सीधे सीधे स्कूल प्रशासन पर जिम्मेदार लोगों पर दर्ज होना चाहिए था।
अच्छा, मान लीजिए जिस तरीके से वो बिटिया तीन मंजिला छत से नीचे गिरती है और इसके बाद वहाँ पर ब्लड के धब्बों को धुल दिया जाता है, तो क्या लगता है कि साक्ष्य मिटाने की कोशिश थी या कुछ और हो सकता है?
देखिए, ये तो सीधे सीधे साक्ष्य मिटाने की कोशिश है और जिसने भी ये कोशिश की है निश्चित रूप से वो भी अपराधी है। सबूत मिटाने के आरोपी भी अपराधी होते हैं। जिन्होंने सबूत मिटाने की कोशिश की निश्चित रूप से वो भी अपराधी हैं, उन्होंने अपराध किया है। अगर सबूत मिटाया गया है तो जिन्होंने जितना हत्या में जिनकी भागीदारी है उतना ही सबूत मिटाने वालों की भी भागीदारी अपराध में होती है। तो मैं ये समझता हूँ कि हत्या का मुकदमा दर्ज हो और CBI जांच हो ताकि श्रेया के परिजनों को न्याय मिल सके।
जी। जी। तो विद्यालय जब ये घटना घटी तो उस वक्त विद्यालय प्रशासन को नियम और कायदे कानून के तहत क्या करना चाहिए था वहाँ?
देखिए, सबसे पहले तो नियम और कायदे छोड़ दीजिए, सबसे पहले तो बिटिया को अस्पताल ले जाना चाहिए था।
जी।
पहले तो इस ऐसी घटना होने से रोकने का प्रयास करना चाहिए था। हो गई तो सबसे पहले उसको बिटिया को अस्पताल पहुंचाया जाना चाहिए था। उसके माँ बाप आते, अस्पताल आते, लेकिन आपको इतनी संवेदना तो दिखानी चाहिए थी ना कि उसको अस्पताल पहुंचाते आप।
जी। हम्म, जी जी।
ये मुझे लगता है सबसे बड़ा फेल्योर है, स्कूल प्रशासन को सबसे पहले ये करना चाहिए था।
जी। आ, क्या लगता है कि चूंकि अब आरोपियों को आज छोड़ दिया गया, आरोपी आज रिहा हो चुके हैं, तो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं विद्यालय का जो विद्यालय प्रशासन की जो सशक्तता है, यानी लोग कह रहे हैं कि धनाढ्य लोग हैं, मजबूत लोग हैं, उसके दबाव में कहीं प्रशासन आता नहीं नजर आ रहा आपको?
मैंने आपको पहले ही कहा, प्राइवेट स्कूलों का काकस बहुत बड़ा है, बहुत मजबूत है और जिनकी संस्थाएं चलती हैं वह अरबपति खरबपति होते हैं, उनसे सीधे टकराने की हिम्मत प्रशासन भी नहीं करता है। अभी एक दिन की छुट्टी हम लोगों को बिना बताए हमारे बच्चों के स्कूल में कर दी गई। तो प्राइवेट स्कूलों ने जिस तरह से इस घटना में यूनिटी दिखाई है, उनके संचालकों ने जिस तरह से यूनिटी दिखाई है, अगर अभिभावक उसकी आधी यूनिटी भी दिखा दे तो श्रेया को न्याय मिल सकता है। मेरी ये मांग है, मैं चाहता हूँ कि सारे अभिभावक भी इस घटना पर आगे आएँ और श्रेया के परिजनों के लिए न्याय की मांग करें, उस बिटिया की आत्मा को जिससे शांति मिल सके।
अच्छा, इसमें जैसे जिस तरीके से एक परिवार अपनी एक बेटी को खो देता है, इसके बाद फिर जो शिक्षक हैं, जो प्राइवेट शिक्षक जो सीबीएसई बोर्ड के हैं, एक लामबंद हो रहे हैं कि जिस तरीके से उनके विद्यालय प्रशासन के लोगों को गिरफ्तार किया गया, तत्काल प्रभाव से प्रशासन ने गिरफ्तार किया, तो एक दोनों घटना एक साथ होना, क्या आप क्या लगता है, किस नज़र से इसको देखते हैं कि ऐसा होना चाहिए था उस वक्त या फिर नहीं?
नहीं, देखिए, गिरफ्तारी और ये सब तो दूसरा विषय है। सबसे पहले उस घटना पर एफआईआर किस तरह की दर्ज हुई है इस पर ध्यान देना चाहिए।
जी जी।
एफआईआर हत्या की एफआईआर दर्ज हुई होती तो निश्चित रूप से दो दिन में कोई अपराधी हत्या का अपराधी नहीं छूट जाता। मैं कानून का जानकार हूँ और जिस तरह से आप बता रहे हैं कि रिहाई हो गई, छूट गए वो लोग, तो इसका मतलब घटना की एफआईआर में कहीं ना कहीं बहुत बड़ा झोल हुआ है और गलती की गई है, जानबूझकर गलत एफआईआर दर्ज कराई गई है, किसी के दबाव में दर्ज कराई गई है, चाहे वो पैसे के दम पर, रसूख के दम पर, सरकार के हस्तक्षेप पर।
जी।
और निश्चित रूप से मैं तो वहाँ के सांसद हैं निरहुआ कहा जाता है दिनेश दिनेश यादव जी वहाँ के सांसद हैं, उनको इस घटना पर संज्ञान लेना चाहिए और आना चाहिए था, अभी तक पता नहीं क्यों नहीं आए।
जी जी दिनेश जी हम्म हम्म
और यही कारण होता है जब राजनीतिक आदमी को छोड़कर कलाकार जीत जाते हैं तो ऐसे ही होता है लोगों के साथ।
हम्म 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 जी
तो मैं तो चाहूँगा कि सरकार भी इस पर हस्तक्षेप करे, सांसद जी भी संज्ञान ले और निश्चित रूप से इस घटना को लोकसभा में उठाएं, श्रेया के परिजनों के साथ न्याय की बात करें।
अब अंत में बस मेरा अंतिम एक सवाल यही होगा कि एक वकील होने के नाते क्या उस तमाम चीज़ें कर सकती हैं उनके माताजी या उनके परिजन क्या कर सकते हैं जिससे श्रेया बिटिया को न्याय मिल सकता है? आगे की विधिक कार्रवाई क्या हो सकती है इसमें?
देखिए, आगे की विधिक कार्रवाई के लिए तो वहाँ के जो जिन्होंने उनको हायर किया होगा वो बताएंगे उनको। फिलहाल मैं ये कह कह सकता हूँ कि अगर मुझे उनके माँ बाप कहेंगे तो मैं श्रेया का मुकदमा निःशुल्क लड़ने के लिए तैयार हूँ, पूरी कानूनी मदद करूँगा, जितना मुझसे हो सकेगा मैं उनके लिए पूरी तरह से न्याय की बात करूँगा। और जहाँ तक अब चूँकि बात चल पड़ी है बड़े प्रदेश स्तर से भी इस पर संज्ञान लेने की, तो मैं ये चाहूँगा कि प्रदेश सरकार भी संज्ञान ले, वहाँ का स्थानीय प्रशासन संज्ञान ले, वहाँ के जिम्मेदार विधायक सांसद वो सब संज्ञान ले इस घटना को। और जहाँ तक कानून की मदद की बात है, मैं निःशुल्क मदद करने को तैयार हूँ, मैं पूरी तरह से निःशुल्क कानूनी मदद करने को इस इस घटना में तैयार हूँ।
चलिए, ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे एडवोकेट वरुण मिश्रा जी, जो लगातार Shreya tiwari के साथ जो घटना हुई है उसको लेकर लगातार चिंतित हैं और निश्चित तौर पर इनका आक्रोश भी विद्यालय प्रशासन को लेकर था, लेकिन क्या कुछ आगे की कार्रवाई होगी ये भी आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल।